12,460 शिक्षक भर्ती का भविष्य एक बार फिर खतरे में जाता हुआ दिख रहा है। जो उम्मीदें थीं, लग रहा था कि मामला अब शायद लखनऊ डबल बेंच से ख़त्म हो जाएगा और यहाँ से सबको नियुक्ति मिल जाएगी, चाहे वो 0 के चयनित हों अचयनित हों, चाहे वो 51 के चयनित हों अचयनित हों, चाहे वो मल्टीपल हों। लेकिन अब एक तरफा बयानबाजी से, तरह तरह की पोस्ट से यह मामला सुप्रीम कोर्ट जाने की ओर अग्रसर हो चुका है। हालांकि अभी हाई कोर्ट डबल बेंच से ना तो सुनवाई खत्म हुई है, ना तो मामला रिजर्व हुआ है और ना तो ऑर्डर्स आए हैं। लेकिन लोगों के कार्य को देखते हुए, लोगों के तरीके को देखते हुए यह अंदाज़ा आप अभी से लगा सकते हैं कि एक बार फिर से 12,460 शिक्षक भर्ती का भविष्य खतरे में। चैनल पर भी कई सारे आरोप हैं, जैसे कि केवल ज़ीरो की बात चैनल पर की जाती है, जबकि जो रेगुलर व्यूअर्स हैं वो जानते हैं कि यहाँ पर बात केवल ये की जाती है कि यह भर्ती किसी भी तरह ऐसी स्थिति में पूरी हो कि हर एक कैंडिडेट्स को यहाँ पर नियुक्ति मिल जाए जो नियुक्ति चाहते हैं। और इसी कारण 12,460 शिक्षक भर्ती की हर एक छोटी बड़ी लेटेस्ट अपडेट, चाहे वो 0 की तरफ से हो, 51 की तरफ से हो, आपको सबसे पहले दी जाती है। यह अपडेट आप अपने पैरवीकारों के तरफ से भी नहीं पा पाते, जो आपको चैनल के माध्यम से सबसे पहले दी जाती है। अब 3 अक्टूबर 2023 को होने वाली फाइनल सुनवाई के बाद यह तय हो जाएगा कि मामला लगभग किसके पक्ष में आ रहा है, क्योंकि सुनवाई के अंत के बाद और कोर्ट ऑर्डर रिजर्व होने के बाद सभी के तरह तरह की जो पोस्ट्स हैं वो आपको देखने को मिल जाएंगी और हर जगह पर अपने अपने द्वारा किए गए प्रयासों को बढ़ा चढ़ाकर बताया जाने लगेगा। लेकिन हम यहाँ पर एक बार फिर से आपको अवगत करा दें कि किसी के पोस्ट और किसी के बढ़ा चढ़ाकर लिखने से अब कुछ नहीं होने वाला। अगर आप नियुक्ति चाहते हैं तो मेरे द्वारा जो पुरानी वीडियोस में बातें कही गई हैं वही 100% सत्य है। मामला निस्तारित हो लेकिन सरकार के पक्ष में, अन्यथा की स्थिति में आप नियुक्ति कभी इस भर्ती में नहीं पा पाएंगे। और यह स्थिति भी बन सकती है कि जो 51 के चयनित हैं उनकी नौकरी तक भी अब जा सकती है। माननीय हाई कोर्ट डबल बेंच को अधिकार बहुत सारे हैं, नए रूल बनाने के अधिकार हैं, नियम बनाने के अधिकार हैं, सिंगल बेंच के फैसले को बदलने तक के भी अधिकार हैं। ये कोई एक फैसला नहीं है जो 12,460 शिक्षक भर्ती का है। इससे पहले बहुत ही ऐतिहासिक फैसले हुए हैं, चाहे वो 68,000 में हो, 69,000 में हो, जहां पर सरकार सिंगल बेंच से हारने के बाद डबल बेंच में उतनी ही तेज़ी से जीती है और मामले को निस्तारित करवाते हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति भी दी है। और अगर आप 0 और 51 की बात करते हैं, अलग-अलग तरह की बातें रखते हैं, तो इसका मतलब आपको अपनी नियुक्ति से प्यार नहीं है, आपको अपने 51 जनपद से प्यार है, आपको अपने 0 जनपद से प्यार है। आप शिक्षक बनने का बिल्कुल भी आपका कोई उद्देश्य नहीं है। जिन भी लोगों का शिक्षक बनने का उद्देश्य है वो अपने ठंडे दिमाग से सोच सकते हैं कि भर्ती कैसे हो सकती है। दिमाग में एक ही बातें आएंगी जो पिछले 5 से 7 सालों में आपने इस बीजेपी सरकार में देखा है कि सरकार के हक में फैसला, अन्यथा क्या स्थिति रही है। बहुत सारी प्रक्रियाएं आज भी वैसी की वैसी पेंडिंग पड़ी हैं। बड़े-बड़े भर्तियों के बड़े-बड़े नेता अमरेंद्र बाहुबली जैसे लोग, ठीक, और भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं 69,000 आंसर की प्रकरण में बड़े-बड़े नेता हैं, वो आज तक एक छोटा सा ऑर्डर भी बेसिक शिक्षा विभाग से नहीं ले पाए, यहाँ तक कि सीएम योगी आदित्यनाथ जी से भी नहीं मिल पाए, जबकि उनके पीछे हजारों की भीड़ भी खड़ी रहती है। तो सोचिए, अगर सरकार के पक्ष में फैसला नहीं आता है तो विपक्ष के फैसले पर आप सरकार को किस तरह से गिरा पाएंगे, आप सरकार से किस तरह से उस फैसले पर आदेश करवा पाएंगे, सरकार से उस फैसले पर कैसे नियुक्ति को आगे बढ़वा पाएंगे, जब 12,460 शिक्षक भर्ती में होने वाले हर धरने में 150-200 लोग ही आ पाते हैं। और इस भर्ती के जो पावरफुल नेता थे वो पहले से ही चयनित हैं, नियुक्ति पा चुके हैं। कोई पावरफुल भी इतना यहाँ पर नहीं है कि जो सीधे सीएम योगी आदित्यनाथ जी तक अपनी बात को पहुँचा सके, उनसे मुलाकात करवा सके।
ये सब चीज़ें जो आपको इस वीडियो में बताई जा रही हैं ये बिल्कुल एकदम सच्चाई है और यही हकीकत है। आप इसको मान सकते हैं और आप नहीं भी मान सकते हैं, अपना अपना विचार है। लेकिन चीज़ें जब से मैंने इस भर्ती पर आपको अपडेट देना शुरू किया है, जो चीज़ें देखी हैं उन्हीं सब चीज़ों पर आपको ये अपडेट बताई जा रही है। हालांकि उम्मीद करते हैं कि माननीय हाई कोर्ट का ये जो फैसला आएगा वो ऐतिहासिक होगा और ऐसा फैसला आए कि सभी लोगों को नियुक्ति मिले, ऐसा हाई कोर्ट विचार करे, एक तरफ किसी भी फैसले पर विचार ना करे। अन्यथा की स्थिति में जो अभ्यर्थी लगातार वीडियोस में कमेंट करते हैं, रोते हैं अपनी नियुक्ति को लेकर, अपनी समस्याओं को लेकर, अपनी परेशानी को लेकर, उनका क्या होगा, ये बहुत ही बुरी दशा हो सकती है। तो केवल उनके लिए ये चैनल चाहता है कि माननीय कोर्ट ऐसा फैसला दें। उम्मीद करते हैं कि सबके हित में हो, अपने विचार से वो दें और ऐसा दें कि सबको नियुक्ति मिले। ठीक है, ज़्यादातर चांसेस यही रहे कि सरकार के ही हक में फैसला आए, ताकि फर्स्ट के बाद सेकंड काउंसलिंग में ये आदेश में लिखा हो सबको नियुक्ति दी जा सके। क्योंकि याची लाभ जैसे फैसले पर केवल आपको उनको नियुक्ति मिल सकती है जो याची हैं, बाकी कैंडिडेट्स को नियुक्ति मिले इसकी कोई गारंटी नहीं, और याची लाभ पर सरकार नियुक्ति दे इसकी भी कोई गारंटी नहीं। ठीक है, तो किसी के पक्ष में ना आकर केवल सरकार के पक्ष में फैसला ही रहना चाहिए। एक बार आप भी सोचिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि हाँ, कितनी सच्चाई है इन बातों में जिन बातों से मैंने आपको अवगत कराया है। और आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को देखते हैं, शेयर करते हैं, चैनल पर भरोसा रखते हैं, तो कहीं ना कहीं जो अपडेट आपको दी जाती है वो सही होती है, तभी आप ऐसा करते हैं। जबकि बहुत सारे लोगों के माध्यम से आपको लगातार इस बात से भी गुमराह किया जाता है कि आप इस चैनल की वीडियोस को मत देखें। अगर आप चाहते हैं कि, अगर आप सोचते हैं कि यह गलत जानकारी आपको दी जाती है तो आप बिल्कुल भी इन वीडियोस को मत देखा करें। आप चैनल को सब्सक्राइब किए हैं तो अनसब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको लगता है कि मैं जानकारी सही देता हूं तो आप वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा।